जय मसीह की। नमस्कार, झारखंडी जोहार। मेरे दोस्तों, मेरे प्रियो, मेरे भाई बहनों, आप सब कैसे हैं? बहुत दिनों के बाद आज फिर से एक वीडियो मिल रहे हैं। आप सबों को बताना चाहूँगा, आजकल मैं गांव में रहता हूँ और गांव में काम धंधा और एक पोल्ट्री फार्म शुरुआत किया हूँ। अभी बीस बाईस दिन होने जा रहा है और शुरुआत में कुछ गड़बड़ी था, कुछ बेहतर जानकारी हमें नहीं था, पर आजकल ठीक ठाक चल रहा है और बढ़िया ही चल रहा है। मैं आप सबों को उन्हें भी ज़रूर दिखाऊंगा जो मैं धंधा पानी कर रहा हूँ आजकल गांव में रह करके। मैं बाहर में रहते हुए हमने अपना अनुभव और अपना जगह और अपनी बहुत चीज़ों के बारे में आपको बताया था और मैं अभी गांव में रहता हूँ और इस वीडियो को गांव में रहते बना रहा हूँ। तो दोस्तों, मेरे प्रियो, मेरे भाई बहनों, आज का खास टॉपिक रहेगा हमारी ज़रूरतें। हाँ, ज़रूरतें हर किसी को पड़ती है, किसको ज़रूरत नहीं पड़ती। एक छोटे बच्चा है, उनको खेलने की सामान चाहिए। अगर स्कूल जाता है तो उसको पेन, पेंसिल और उनके बैग चाहिए, कपड़े लत्ते चाहिए, है ना। जैसे स्कूल में जो रिक्वायरमेंट है उन सभी चीज़ें चाहिए। पहला, दूसरा, तीसरा, पाँचवा, आठवां, दसवां, सब क्लास के अनुसार ज़रूरतें बदलती रहती है। उसी तरह बाकी जो काम धंधा करते हैं, कोई लोग गांव घर में काम करते हैं, कोई शहर में काम करते हैं, कोई नौकरी करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, कोई किस तरह का नौकरी, कोई किस तरह का बिजनेस करता है, है ना। और कोई परमेश्वर की सेवा करता है, वचन का प्रचार प्रसार करते हैं। कोई लोग अपने माँ बाप बन करके अपने बेटे बेटियों को अच्छा पढ़ा लिखा रहे हैं और कोई लोग काम धंधा कर रहे हैं, जवान लोग, है ना। मतलब हर किसी का कुछ ना कुछ काम धंधा कर रहे हैं, इसीलिए कर रहे हैं कि अपनी ज़रूरतों को, अपनी आवश्यकताओं को, अपनी कमी घटी को, है ना, पूरा किया जाए, अपनी अर्थ अर्थव्यवस्था को ठीक किया जाए। इसलिए हम लोग मेहनत करते हैं ताकि हम उसके द्वारा हमारा कपड़ा हो सके, हमारा पेट भर सके, हमारा हेयर ठीक ठाक हो सके, हमारा दाढ़ी उढ़ी सेविंग उविंग, हम अपने तेल लगा सके, सफाई कर सके और घर बना सके, घर में रह सके, अपना बाइक हो या कार हो या अपनी अच्छी बहुत ऐसा चीज़ होता है जिसको हम अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हम जीवन में संघर्ष करते हैं। हाँ, तो आइए मेरे प्रियो, उन सबों को लेकर के आज बातचीत करेंगे हम लोग वचन से, बाइबल, पवित्र शास्त्र बाइबल से। हाँ, हमारे पास में बाइबल है, देख रहे होंगे। हम लोग बाइबल से पढ़ेंगे वचन, ताकि हम लोगों को बेहतर सीखने का अवसर मिले। अगर वचन से सीखा जाए तो बेहतर होती है, है ना। तो आप सब भी बाइबल से पढ़ें तो बाइबल से सीखें तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि कोई बता रहा है उससे बेहतर है जो वचन बता रहा है उसको हम खुद देखें तो और अच्छा होता है। हाँ, तो आइए मैं डायरेक्ट चलूँगा। हमारी सामान्य सामान्यताएं ज़रूरतें, है ना, क्या क्या ज़रूरत है मैंने आपको बताया, है ना। अपना खाना पीना, पानी, घर, अपना चप्पल, जूता, अपना कपड़ा लाता, साबुन, तेल, नून, मिर्चा, मसाला और बिजली, पानी, ऐसे बहुत सारे ये सब हमारी आवश्यकताएं हैं, है ना। परमेश्वर इन सभी आवश्यकताओं को हमें पूरा करने की क्षमता रखता है, बस हम सबको विश्वास रखने की जरूरत है उस पर। तो ये हम लोग वचन से देखते हैं, देर न करते हुए। जैसे कि हम लोग जानते हैं भजन संहिता पचपन बाईस में यहाँ पे कहता है, अपना बोझ यहोवा पर डाल दे, वह तुझे संभालेगा, वह धर्मी को कभी टलने ना देगा। मेरे प्रियो, ये परमेश्वर का प्रतिज्ञा है कि बोझ जो हमारे जीवन में आती है, बहुत सारी बोझ, हम पढ़ाई लिखाई तो कर रहे हैं, क्या हम कौन सा ग्रेड से पास करेंगे, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, कितना मार्क मिलेगा, है ना। ऐसे बात होती है। और उन बोझ को जो हमारे जीवन में हम ढोकर चलते हैं, हम जवान हैं तो शादी हमारा किससे होगा, हम पढ़ाई कर रहे हैं नौकरी कैसे करेंगे, हम माँ पिताजी हैं अपने बेटे बेटियों का कैसे पढ़ाई लिखाई करवाएंगे, ऐसे बहुत सारी बात होती है, है ना। तो अपना बोझ को हमें यहोवा पर डालना है, यहोवा हमें संभालेगा, धर्मी को कभी टलने नहीं देगा। मतलब परमेश्वर के रास्ता में चल रहे हैं तो परमेश्वर हमें टलने नहीं देगा अपने रास्ता से। अब तक तुमने मेरे नाम से कुछ भी नहीं मांगा, मांगो तो पाओगे ताकि तुम्हारा आनंद पूरा हो। यस मेरे प्रियो, परमेश्वर चाहता है कि हमारा आनंद पूरा हो। परमेश्वर हमें मांगने के लिए बोलता है, पर उससे पहले परमेश्वर की राज और उसकी धर्म की खोज करो कहता है। बिल्कुल हमें करना है और उससे मांगना है, अपनी बात को परमेश्वर के पास में रखना है। अगला वचन यिर्मयाह तैंतीस तीन, मुझसे प्रार्थना कर और मैं तेरी सुनकर तुझे बड़ी बड़ी और कठिन बातें बताऊंगा जिन्हें तू अभी नहीं समझता। मेरे प्रियो, परमेश्वर हमसे कहता है कि मुझसे प्रार्थना कर, मांग और मुझसे बातचीत कर और मेरे रास्ते में चल, मैं उन बातों को बताऊंगा जो अब तक तूने नहीं जाना है। कठिन कठिन बात और हम अब तक नहीं जाने हैं। मेरे प्रियो, ये बात सच है। जो लोग उनके राहों पर चलते हैं, उन लोग उनका तजुर्बा, उनका महसूस करके देखे हैं। जो लोग उसके रास्ते में चलते हैं, अंदाज किए हैं परमेश्वर का प्रेम को। अगला वचन भजन संहिता बीस का चार में कहता है, यह वह तेरे मन की इच्छा को पूरी करे और तेरी सारी युक्ति को सफल करे। मेरे प्रियो, हमारे मन की इच्छा कब पूरा करेंगे परमेश्वर? जब हम परमेश्वर की इच्छा के अनुसार चलेंगे। और हमारी युक्ति को सफल कब करेंगे परमेश्वर? जब हम परमेश्वर की अगुवाई के अनुसार चलेंगे। ऐसा नहीं कि हम अपने इच्छा से चलेंगे, अपनी जरूरतों को, अपनी परमेश्वर का वचन को पढ़ेंगे सीखेंगे नहीं, बस अपनी हमको ऐसा घर चाहिए, ऐसा गाड़ी चाहिए, ऐसा परिवार चाहिए, ऐसा पत्नी चाहिए, ऐसा चाहिए, वैसा चाहिए, ऐसा नौकरी चाहिए। पचास तरीका से हम परमेश्वर के पास में बात रखेंगे और परमेश्वर क्या उन बातों को पूरा करेगा?
नहीं मेरे प्रियो, पहला बात अभी हम लोग बात किए थे, परमेश्वर के राज और धर्म को खोज कीजिए तो सारी चीजें हमें देंगे परमेश्वर। यस मेरे प्रियो, तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ हमारे साथ बने रहने के लिए। इसी तरह बने रहिए। मैं अपने एपिसोड जो इस घड़ी में चालू किया हूँ इसमें बराबर लेकर चलूँगा और मैं आप लोगों के लिए भी प्रार्थना करूँगा। जो लोग समस्या, दिक्कत और परेशानी में हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं अब गाँव में हूँ और मुझे टाइम मिलता है, मैं इस बात को, इस जो सिलसिला है इसको मैं कंटिन्यू लेकर चलूँगा, तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मैं छोटा सा प्रार्थना करता हूँ। परमेश्वर आपको धन्यवाद करते हैं इन वचनों को जो इस घड़ी हम लोगों ने पढ़ा सीखा। परमेश्वर हमारी कमी घटी को आप जानते हैं, आपको धन्यवाद करते हैं। ये वचन हमारे जीवन में जो सुन रहे हैं, जो देख रहे हैं, परमेश्वर वे दस गुना, बीस गुना और सौ गुना तक फल लाए। धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर, हमसे बातचीत कीजिए और हमारे जीवन की हर निर्णय फैसले में आप हमारे साथ रहिए। छोटी सी प्रार्थना दुआ यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, दया से स्वर में सुन ग्रहण कर, आमीन आमीन। जय मसीह की।